दोस्तों, एक बार फिर अमेरिका का दोगलापन सामने आ चुका है और आज अमेरिका ने एक ऐसा फैसला लिया है जिसके कारण भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में आपको एक बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। अब रूस यूक्रेन युद्ध के बारे में तो आप सभी जानते होंगे। जैसे ही दोनों ही देशों के बीच में युद्ध शुरू होता है, भारत रूस से भारी मात्रा में कच्चे तेल की खरीदारी शुरू कर देता है और पहले दिन से ही अमेरिका भारत के इस कदम का विरोध करता है। लेकिन अमेरिका ज्यादा कुछ कर नहीं पाता। लेकिन आज अमेरिका ने जो अहम फैसला लिया है, इसके बाद भारत अब ज्यादा दिनों तक रूस से कच्चा तेल सस्ते दामों पर नहीं खरीद सकता। लेकिन अब समय पूरी तरीके से बदल चुका है, जहां पर भारत रूस से एक दिन में करीब 2.4 मिलियन बैरल प्रतिदिन कच्चे तेल को खरीद रहा था, उसमें करीब 4.2% की गिरावट आ चुकी है। यानी कि इस समय भारत रूस से सिर्फ 1.3 मिलियन बैरल प्रतिदिन कच्चे तेल को खरीद रहा है और यह गिरावट लगातार बढ़ते चली जा रही है। और इस गिरावट के पीछे का कारण है अमेरिका। अमेरिका ने उन सभी शिप कंपनीज के ऊपर बैन लगाना शुरू कर दिया है जो रूस से कच्चा तेल भारत की ओर लेकर के आ रहे हैं। ऑलरेडी रेड सी पर हो रहे हूती विद्रोही की तरफ से हमले के कारण कच्चे तेल के भाव ऊपर जा रहे हैं और हूती विद्रोहियों के हमलों के कारण ही भारत का काफी सारा तेल अभी भी फंसा हुआ है। लेकिन इस बीच अमेरिका का यह फैसला बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अमेरिका ने उन सभी शिप कंपनीज के ऊपर बैन लगाना शुरू कर दिया है जो जो सिर्फ रशियन ओनील को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर कर रही हैं। उन्होंने ओनेल को लेकर के कोई भी स्टेटमेंट नहीं दिया है, सिर्फ उन ओनेल कंपनीज के ऊपर। लेकिन अब समय पूरी तरीके से बदल चुका है, जहां पर भारत रूस से एक दिन में करीब 2.4 मिलियन बैरल प्रतिदिन कच्चे तेल को खरीद रहा था, उसमें करीब 4.2% की गिरावट आ चुकी है। यानी कि इस समय भारत रूस से सिर्फ 1.3 मिलियन बैरल प्रतिदिन कच्चे तेल को खरीद रहा है और यह गिरावट लगातार बढ़ते चली जा रही है। और इस गिरावट के पीछे का कारण है अमेरिका, क्योंकि अमेरिका ने उन सभी शिप कंपनीज के ऊपर बैन लगाना शुरू कर दिया है जो जो सिर्फ रशियन ओनील को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर कर रही हैं। उन्होंने ओनेल को लेकर के कोई भी स्टेटमेंट नहीं दिया है, सिर्फ उन ओनेल कंपनीज के ऊपर।
बैन लगाना शुरू कर दिया है। अब शिप कंपनीज अलग अलग बिजनेस पे ऑपरेट करती हैं, जिनका मैक्सिमम बिजनेस अमेरिका, यूरोप और अलग अलग क्षेत्रों में किया जाता है, जहां क्रूड ऑयल का बिजनेस काफी बड़ा बिजनेस है और इसमें छोटी कंपनियां पार्टिसिपेट नहीं करती हैं। और ये वो बड़ी शिप कंपनियां हैं जो ऑलरेडी अमेरिका, यूरोप और कई देशों के साथ मिलकर के काम करती हैं। अब अगर ऐसे में इन कंपनियों के ऊपर प्रतिबंध लग जाता है तो ये अपने कई और भी बिजनेस पूरी तरीके से लूज कर सकती हैं। इसलिए अब वो russian oil भारत तक पहुंचाने का काम।
नहीं करेंगी और जब ट्रांसपोर्टेशन नहीं होगा तो भारत किस तरीके से रशियन कच्चा तेल भारत के अंदर ला पाएगा, इसका कोई भी समाधान नहीं है। और अब मजबूरन भारत को अपने पुराने प्लेयर यानी कि इराक से कच्चे तेल के आयात को बढ़ाना पड़ रहा है, जहां साल 2021 और 22 में भारत ने इराक से करीब छप्पन दशमलव पाँच मिलियन मीट्रिक टन कच्चे तेल को खरीदा था, वहीं जो उस समय भारत की डिमांड का करीब 25 परसेंट हिस्सा था और अब यह समय के साथ बढ़ते चले जा रहा है, क्योंकि हम रशिया से सस्ता और कच्चा तेल नहीं खरीद पा रहे हैं और इराक के साथ डेफिनेटली हमें महंगे दामों पर कच्चा तेल खरीदना पड़ेगा, क्योंकि अब भारत के पास शायद उतने विकल्प नहीं बचे हैं। बाकी अमेरिका के इस फैसले पर आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही यूजमेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता।